Earbuds जो हम यूज करते हैं बहुत ज़्यादा म्यूजिक सुनाई देने के लिए, जो ये छोटे-छोटे स्पीकर हैं डायरेक्ट हम कान में लगा के यूज करते हैं, कहीं ऐसा तो नहीं ये हमारे कान को डैमेज कर रहे हैं। तो कान का काम है एक तो सुनाई देना, दूसरा काम है हमारे शरीर का बैलेंस बनाना। जैसे मैं खड़ा हूँ एक जगह, मैं गिर नहीं रहा, है ना, या हम कोई काम करते हैं, चलते हैं, दौड़ते हैं, वो एक शरीर का बैलेंस बनाने का काम भी कान करता है। कि हमारा कान आखिरकार काम कैसे करता है, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि कान के हमारे तीन हिस्से होते हैं। एक तो होता है एक्सटर्नल ईयर, एक होता है मिडल ईयर यानी मध्य ईयर, और एक होता है इंटरनल ईयर। तीनों का अलग-अलग फंक्शन है। जो एक्सटर्नल ईयर है, बाहर का ये पिन्ना और जो अब हमें एक छेद सा दिखाई दे रहा है, वो साउंड को एक वेव जो हमारा साउंड होता है वो ध्वनि की तरंगों के साथ वो वाइब्रेट करता हुआ हमारे कान में अंदर प्रवेश करता है साउंड। और जब साउंड प्रवेश करता है तो हमारे कान के अंदर एक पर्दा पाया जाता है जो ईयर ड्रम बोलते हैं या टिम्पेनिक मेम्ब्रेन बोलते हैं मेडिकल की भाषा में। तो ये पर्दा है जो साउंड के प्रति बहुत सेंसिटिव होता है। जैसे ही साउंड उस तक पहुंचता है तो ये वाइब्रेट करता है, है ना। जैसे ढोल का ड्रम वाइब्रेट करता है तो वैसे ही ये हमारा ईयर ड्रम है, ये टिम्पेनिक मेम्ब्रेन पर्दा है, ये बहुत ज़्यादा वाइब्रेट करता है। और ये वाइब्रेट करता है तो इसके वाइब्रेशन से हमारा जो मध्य ईयर है, है ना, मिडल ईयर है, उसके अंदर तीन हड्डियां पाई जाती हैं, तीन बोन पाई जाती हैं और ये हमारे शरीर की सबसे छोटी बोन होती हैं, जिनका बहुत इंटरेस्टिंग नाम है मेलियस, इनकस और स्टेपीज। और स्टेपीज भी इनमें सबसे छोटी होती है। तो ये पर्दा इन बोन्स को, जो हड्डियां हैं, इनको वाइब्रेट कराता है, मेलियस को, फिर इनकस को और स्टेपीज को। और ये उस पर्दे से सेंसिटिव इतनी ज़्यादा होती हैं कि उस वाइब्रेशन को 20 गुना ज़्यादा बढ़ा देती हैं। और ये हड्डियां हैं जो वाइब्रेशन करती हुई हमारे जो जिसके अंदर के साइड का ईयर है, जिसको कोकलिया बोलते हैं, यानी एक नली टाइप की होती है, गुंडीदार एक नली होती है, उसके अंदर फ्लूइड पाया जाता है और ये उस ईयर पे वाइब्रेट करती हैं हड्डियां। तो वो अंदर जो फ्लूइड पाया जाता है हमारे कान के अंदर, जो मिडल ईयर की जो नली के अंदर फ्लूइड पाया जाता है, उसको वाइब्रेट करवाती हैं। और उसके अंदर जो है नली है, उसके अंदर भी छोटे-छोटे सीलिया पाए जाते हैं, लगभग 16,000 सीलिया पाए जाते हैं, उनको ऑर्गन ऑफ कोर्टाई बोलते हैं, जो हमें सुनने की क्षमता होती है। ये उस फ्लूइड के अंदर वाइब्रेट करते हैं और ये जब वाइब्रेट करते हैं तो उससे हमें एक इलेक्ट्रिकल इम्पल्स जनरेट होती है। वो इम्पल्स हमारे जो 8 नंबर की क्रेनियल नर्व होती है उसके माध्यम से हमारे ब्रेन तक पहुंचता है। बस वो फ्लूइड जैसा वाइब्रेट करेगा और जो हमें साउंड सुनाई देता है उसके नोट क्या है, उसकी फ्रीक्वेंसी क्या है, उसको उसी हिसाब से वो वाइब्रेट करता है। उसी की वजह से एक इम्पल्स जनरेट होती है और उस इम्पल्स को ही हमारा ब्रेन रीड करता है और हमारा ब्रेन रीड करता है तो हम म्यूजिक का एक आनंद ले पाते हैं। या कोई भी हमें सुनाई दे रहा है, हमें कोई भी काम देते हैं तो उस जिस तरह का साउंड आता है हम वैसा ही करते हैं, तो वो हमारा कान तुरंत उसको प्रोसेस करता है और हमारा ब्रेन समझ जाता है। तो मेन काम है वो सीलिया। और उस जो गोलदार घुंडी है उसके ऊपर भी छोटी छोटी नलियाँ सी लगी होती हैं। वो नलियों में क्या होता है कि हमारा शरीर का बैलेंस बनाने का काम होता है। तो इस तरह से हमारा हमें कान से सुनाई देता है। जब हम Earbuds यूज करते हैं, डायरेक्ट हम कान में प्लग करते हैं Earbuds, उससे क्या होता है कि जो साउंड का जो वाइब्रेशन है वो हमारे जो एक पर्दे पे बहुत तेज़ वाइब्रेशन करवाता है, इसलिए बहुत तेज़ आवाज़ में नहीं सुनना चाहिए। जब भी हम फ़ोन में कई बार यूज करते हैं तो वो लिखा आता है कि हाई वॉल्यूम है, डैमेज योर ईयर, लंबे समय तक आप यूज करोगे तो ऐसा एक वार्निंग मैसेज आता है। लंबे समय तक यूज नहीं कर सकते, कभी-कभी यूज कर सकते हैं, पर अगर अब आपको लंबे समय तक यूज करना है, अगर एक घंटे से ज़्यादा यूज करना है तो आप 60% वॉल्यूम से कम ही रखें और ज़्यादा एक घंटे से ज़्यादा लगातार कान में ये Earbuds लगा के नहीं रखें, क्योंकि इससे क्या होगा कि आपका Earbuds आपके ईयर को ब्लॉक भी कर देते हैं बाहरी इन्वायरमेंट से, जो एयर मॉलिक्यूल्स हैं वो बाहर के नहीं जा पाते और वो एक तो पर्दे को बहुत ज़्यादा वाइब्रेट कराते हैं और ये पर्दा वाइब्रेट कराता हुआ हमारे जो अंदर का ईयर है और उसमें जो फ्लूइड है उसमें छोटे-छोटे बहुत माइनर सीलिया होते हैं, ये भी वाइब्रेट करते हैं और हाई साउंड पे जब ये वाइब्रेट करते हैं तो धीरे-धीरे डैमेज होने लग जाते हैं और ये हल्के से साउंड में फिर वाइब्रेट करना ही बंद कर देते हैं और जिससे क्या होता है कि हमें छोटी-मोटी जो ध्वनि हमें साउंड सुनाई देता है तो उससे हमें आ, सुनाई देने की क्षमता कम हो जाती है, धीरे-धीरे डेफनेस हो जाती है। जो नॉर्मली हम सुनते हैं, बात करते हैं, वो 40 डेसिबल, 30 डेसिबल, 50 डेसिबल का होता है और अगर 85 डेसिबल तक हम सुन सकते हैं, उससे ज़्यादा लंबे समय तक सुने तो हमें बहरापन होना, हमें कान में दर्द रहना, चिड़चिड़ापन, ये सब होना हो, स्टार्ट हो जाएगा। और यदि हम 140 डेसिबल से ज़्यादा का हम साउंड सुनते हैं तो हमारा कान डैमेज हो जाएगा, हमारा पर्दे फट जाएंगे। तो हमें ध्यान रखना है जब भी Earbuds आप यूज करें तो 60% से कम ही होना चाहिए उसका वॉल्यूम का लेवल। अगर आपका जैसे वो वॉल्यूम का लेवल हंड्रेड है तो उसमें 50 पे सुने सबसे बेस्ट है। और कभी-कभी क्या बाहर के एनवायरनमेंट की आवाज़ बहुत ज़्यादा होती है तो हमें लाउड सुनना पड़ता है, पर कभी भी एक घंटे से ज़्यादा लाउड ना सुने। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें। और आपके कान से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी बीमारी है और उसका वीडियो आप चाहते हैं तो प्लीज़ डिस्कमेंट्स करें। आ, मैं Mr Shyam एम्स हॉस्पिटल में, यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मैं मेडिकल नॉलेज से रिलेटेड वीडियो बनाता हूँ।